Good morning students. Let's read the remaining part of the lesson, the third section of this lesson, the best Christmas present in the world. I folded the letter. I यहाँ पे नरेटर है या लेखक कह लें। I folded the letter again and slipped it carefully back into its envelope. मैंने पत्थर को जो है फोल्ड किया और इसको वापस जो मैंने इन्वेलप में डाल दिया। I kept awake all night. मैं सारी रात भर जागता रहा। By morning knew what I had to do. I drove into Bridport. सुबह तक मैं ये जानता था मुझे क्या करना था और मैं ब्रिडपोर्ट चला गया गाड़ी लेकर। Just a few miles away, कुछ ही दूरी पे है Bridport. I asked a boy walking his dog where Copper Beech was. मैंने एक लड़के से पूछा जो एक कुत्ते को लिए घूम सैर कराने के लिए आया हुआ था कि भाई कॉपर बीच कहाँ है। House number twelve turn out to be nothing but a burned out shell, the roof gaping, the window boarded up. जो बारह नंबर घर था वो कुछ नहीं था सिवाय एक बर्नड आउट मीन्स होता डिस्ट्रॉयड आउट बाय फायर, यानी आग ने जिसे जला दिया गया हो, तो जला हुआ एक सेल था, खोखला था। रूफ गैपिंग, छिद्र थे छत में, और खिड़कियाँ भी जो सारी वो लकड़ी के जो बोर्ड्स थे उनसे वो ढकी हुई थी। I knocked at the house next door and asked if anyone knew the whereabouts of a Mrs Pumphrey, Mrs Macpherson. तो मैंने घर पे अगले जो दरवाजे पे घर पे जो है मैंने खटखटाया और पूछा भी क्या किसी को मिसिस मैकफरसन का पता पता है। Oh yes said the old man in his slippers, he knew him her well. तो अभी एक बूढ़े व्यक्ति ने जो स्लीपर पहने हुए था, चप्पल्स पहने हुए था, उसने वो अच्छी तरह जानता था उसको, उसने कहा हाँ। ए लवली ओल्ड लेडी, बड़ी प्यारी सी है एक लेडी, ओल्ड बूढ़ी है। He told me, a bit muddled headed, ये थोड़ी सी कंफ्यूज रहती है। But at her age she was entitled to be, wasn't she. लेकिन वो जो व्यक्ति बताता है लेकिन इस उम्र में कोई भी जो है ऐसी हालात में हो सकता है और ये क्या नहीं हो सकता। A hundred and one years old, वो एक सौ एक साल की हो चुकी है। She had been in the house when it caught fire. जब घर को आग लगी तो वो घर में ही थी। No one really knew how the fire had started. किसी को नहीं पता कि आग कैसे शुरू हुई थी। But it could well have been candles. हो सकता हो ये कैंडल की वजह से लगी हो। She used candles rather than electricity. वो कैंडल का प्रयोग करती थी इलेक्ट्रिसिटी की बजाय। Because she always thought electricity was too expensive. क्योंकि वो हमेशा से ये सोचती थी कि जो इलेक्ट्रिसिटी है वो ज़्यादा महंगी पड़ती है, इसलिए वो कैंडल्स का प्रयोग करती थी। The fireman had got her just got her out just in time. लेकिन जो आग बुझाने वाले थे उन्होंने सही समय पे उसको बाहर निकाल लिया था।
She was in a nursing home now, अब वो एक नर्सिंग होम में रह रही थी। He told me, उसने मुझे बताया, बर्लिंगटन हाउस में, ऑन the Dorchester road पे, on the other side of the town, यानी इस टाउन के दूसरी तरफ डोरचेस्टर रोड पे बर्लिंगटन हाउस में रह रही थी। ये ब्रिडपोर्ट से गया था पहले, तो यहाँ पे उसको नाम बताया गया अभी डोरचेस्टर रोड पे बर्लिंगटन हाउस में वो रह रही थी। I found Burlington House nursing home easily enough. अब लेखक कहता है कि मुझे वो नर्सिंग होम जो था वो अब मुझे आसानी से मिल गया था। There were paper chains up in the hallway and a lighted Christmas tree stood in the corner with a lopsided angel on top. वहाँ पे जब मैं हॉल में गया था वहाँ पे चेन्स थी ऊपर जाते हुए, और क्रिसमस ट्री का जो थी वहाँ पे कोने में एक पेड़ लगाया गया था। और I said I was a friend come to visit Mrs MacPherson. मैंने कहा मैं एक दोस्त हूँ जो कि श्रीमती मैकफरसन के पास आया है, to bring her a Christmas, उसके लिए एक Christmas Present लाने के लिए या देने के लिए आप कहें, टू ब्रिंग फॉर हर, वैसे यहाँ पे फॉर लिखा नहीं गया प्रेपोजिशन, लेकिन है वास्तव में बेटा ये ही कि to bring for a Christmas present. I could see through into the dining room where everyone was wearing a paper hat and singing. मैं डाइनिंग रूम से मतलब वहाँ से मैं डाइनिंग रूम में देख सकता था कि हर कोई जो है कागज़ की टोपी पहने हुए था और गा रहा था, क्योंकि वो क्रिसमस डे की ये बात बताता है। The matron had a hat on too. Matron मतलब एक वो लेडी होती है जो किसी इंस्टीट्यूशंस में जो जिसके पास ये चार्ज होता है कि वो डोमेस्टिक या मेडिकल जो व्यवस्था है वो वो उपलब्ध करवाए लोगों को। जैसे नर्सिंग होम में ये इसकी इंचार्ज होती है मेट्रॉन नर्सिंग होम की, और इसकी ज़िम्मेवारी ये होती है कि जो भी वहाँ व्यक्ति है उनको जो दवाइयाँ या और भी कोई डोमेस्टिक हेल्प अगर उन्हें चाहिए तो वो चीज़ वो प्रोवाइड करवाती है। तो उसने वो टोपी पहने हुई थी, वो मुझे देखकर खुश हुई। She even offered me a mince pie, उसने मुझे खाने के लिए मतलब कुछ ऑफ़र किया। मिन्स पाई एक ऐसा प्रोडक्ट ऑफ स्वीट भी कह सकते हैं आप। यूजुअली ये क्रिसमस डे पे मनाया मिठाई बनाई जाती है। तो जो ईसाई लोग हैं या जो इंग्लिश पीपल हैं वो इस तरह की मिठाई खाते हैं। तो mince pie. She walked me along the corridor, वो मुझे कॉरिडोर में मेरे को लेके गई। Mrs MacPherson is not in with the others, she told me. उसने मुझे बताया, देखिए श्रीमती मैकफरसन जिसे आप मिलना चाहते हैं वो दूसरों के साथ नहीं बैठी आज। She is rather confused today, so we thought it best if she had a good rest. वो आज थोड़ी सी परेशान ज़्यादा है, इसलिए हमने सोचा कि वो बढ़िया होगा आज वो रेस्ट कर ले।
She has no family you know वो कहने लगी लेखक को कि आपको तो पता ही उसका परिवार नहीं है। नो वन विजिट्स कोई नहीं आता उसके पास। So I am sure she'll be only too pleased to see you इसे मुझे खुशी है कि वो तुम्हें देखकर बड़ी खुश होगी। She took me into a conservatory with wicker chairs and potted plants all round and left me वो मुझे एक ऐसे रूम में लेके गई। ऐसे गर्मियों में रहने का कमरा भी कह सकते हैं आप इसको, या एक ऐसा कमरा जिसके जो दीवारें हैं, जो या जो खिड़कियाँ वो शीशे लगे होते हैं और जहाँ पे कमज़ोर चेयर्स थी और कुछ प्लांट्स लगाए रखे गए थे वहाँ उस चारों तरफ और वहाँ पे वो मुझे छोड़कर आ गई। तो यहाँ तक देखते हैं बेटा इसको, यहाँ तक ही करते हैं आज हम। Thank you.